हेलो गाइज़, आज मैं बताने वाली हूँ आपको साल के दूसरे और अंतिम चंद्र ग्रहण के बारे में, जो 8 नवंबर मंगलवार को लगने वाला है और विशेषज्ञ इस ग्रहण को बहुत ही ज़्यादा अशुभ बता रहे हैं। इनका बहुत सी राशियों पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ने वाला है। ऐसा संयोग हजारों वर्षों में एक ही बार होता है। ये जो चंद्र ग्रहण है वो आखिरी चंद्र ग्रहण होने के कारण सूतक काल का और इसके समय भी जो है हर एक चंद्र ग्रहण का निर्धारित रहता है। तो मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसा इसका सूतक का समय रहेगा और चंद्र ग्रहण का समय भी मैं आपको बताने वाली हूँ। इसमें जो है ये पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ ये चंद्र ग्रहण लगेगा मैं आपको बताती हूँ। ऑस्ट्रेलिया में, पैसिफिक में, अटलांटिक में, हिंद महासागर में, उत्तर अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका में ये संयोग देखा जा रहा है। गर्भवती स्त्रियों के लिए जो है ये अशुभ माना जा रहा है, क्योंकि इस टाइम पे गर्भवती स्त्रियों को ना ही खाना खाना चाहिए, ना ही घर के सामान्य काम ही सिर्फ इसमें करने चाहिए, उन्हें कोई भी ऐसा काम उन्हें नहीं करना चाहिए। पूजा से रिलेटेड हम यही कहेंगे कि गायत्री मंत्र का जाप करते रहें और शिव मंत्र का जाप भी आप इसमें कर सकते हैं। किसी की भी बुराई इसमें ना करें और गायत्री मंत्र का जाप आप करते रहें। ग्रहण के बाद आपको स्नान करना चाहिए। स्नान करके आपको अनाज का और दान करना चाहिए। चांदी का जो दान है वो भी बहुत ही शुभ माना गया है। चंद्र ग्रहण कैसे लगता है उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। इसमें जो है धरती सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है, जिसे हम ब्लड मून भी कहते हैं। ये प्रक्रिया एक साथ नहीं होती है, धीरे धीरे से होती है। धीरे धीरे से जो है धरती चंद्रमा और सूर्य के बीच में आ जाती है, जिसके कारण जब ये धीरे धीरे आना शुरू होती है तो चंद्र ग्रहण जो है शुरू हो जाता है। जैसे जैसे ये क्रॉसिंग होती जाएगी तो चंद्र ग्रहण समाप्त होना शुरू हो जाएगा। तो विशेषज्ञ जो है इसे बहुत ही लंबा और कठिन जो ग्रहण है वो मान रहे हैं, जिससे धरती जो है पूरे चंद्रमा को ढक लेगी। पूरी तरह से ये पूर्ण चंद्र ग्रहण इसे कहा जाता है। गर्भवती स्त्रियों को इस समय में सोना नहीं चाहिए। अगर उन्हें रेस्ट करना है तो वो थोड़ी देर पहले ही रेस्ट कर लें। तो गर्भवती स्त्रियों के लिए और जो कि वृद्ध हो गई हैं उनके लिए डेढ़ पहर पहले, मतलब साढ़े बारह बजे के आसपास सूतक लगेगा। इससे पहले वो अपना खाना पीना कर लें और तुलसी डाला हुआ पानी ही पिएं। इसमें वो दूध, जूस और लिक्विड चीज़ें या सात्विक भोजन ही कर सकती हैं। ये चंद्र ग्रहण कब है? कई जगह पर इसे सात नवंबर को देखा गया है और कई जगह पर इसको आठ नवंबर पर देखा गया है। बहुत सारी राशियों के लिए चंद्र ग्रहण अच्छा भी माना गया है, लेकिन बहुत सी राशियों के लिए इसे अशुभ माना गया है। चंद्र ग्रहण के समय में कोई भी शुभ कार्य न करें, पेड़ पौधों को ना छुएं। तो ये सब गलतियां आपको नहीं करनी है। खाना आप इस समय में ना खाएं।
और साढ़े बारह बजे से जो सूतक का समय है वो गर्भवती स्त्रियों के लिए है। जो हमारे लिए सूतक का समय है वो नौ घंटे पहले से शुरू हो जाता है। तो इसलिए चंद्र ग्रहण के समय में किसी की बुराई ना करें, नहीं तो वो दस हज़ार गुना हो जाती है। तो इसलिए बचा हुआ भोजन भी हमें चंद्र ग्रहण के बाद नहीं खाना चाहिए। जो बचा हुआ भोजन है वो गाय अथवा कुत्ते को डाल दें, शुद्ध भोजन बनाएं, गंगा जल से सारे घर में छिड़काव करें, चांदी का दान, अनाज का दान और वस्त्रों का दान इसमें सर्वश्रेष्ठ माना गया है। तो ये जो चंद्र ग्रहण है इसको हमें देखना नहीं चाहिए, खिड़की और दरवाजे बंद करके रखने चाहिए और प्रभु का जो है जाप करना चाहिए। आप चाहें तो इसमें सुंदरकांड का पाठ भी कर सकते हैं। तो जैसे जितना आप इसमें पाठ करेंगे वो भी आपको दस हज़ार गुना होके मिलेगा। जिस तरह से हम बुराई नहीं कर सकते हैं उस तरीके से हम अच्छे काम भी चंद्र ग्रहण के समय में अगर करेंगे वो भी आपको दुगना होकर मिलेगा।